जाती हैं। हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। आचार्य कुलम Patanjli शिक्षक bharti का नया एडवर्टीजमेंट जारी हो चुका है। इससे पहले जो है लगभग एक मंथ ही हुआ होगा, यहाँ से vacancy आई थी जो कि आप लोगों को बिल्कुल बताई गई थी। बहुत सारे कैंडिडेट की job भी लगी है और ऐसे कैंडिडेट जो कि यहाँ पर job करना चाहते हैं, क्योंकि सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग यहाँ सैलरी रहती है, रेजिडेंशियल स्कूल है तो आवास की सुविधा भी रहती है। इसके साथ साथ में पीएफ, ग्रेजुएटी और आपके दो चिल्ड्रन की फ्री एजुकेशन यहाँ पर दी जाती है, यानी सभी सुविधाएँ रहती हैं। तो ऐसे में कैंडिडेट जो है वो बिल्कुल job करना चाहेगा। बाकी ऐसे कैंडिडेट जो कि हिंदी मीडियम से पढ़े हैं या इंग्लिश मीडियम से पढ़े हैं, कोई मैटर नहीं करता है। अगर आपकी क्वालिफिकेशन है तो आप बिल्कुल यहाँ पर इंटरव्यू देकर सिलेक्शन पा सकते हैं। तो चलिए बाकी चीज़ें जो है नोटिफिकेशन में हम देख लेते हैं। बिल्कुल फ्रेश नोटिफिकेशन है। तो स्वामी रामदेव जी महाराज और आचार्य बालकृष्णन जी, इनके द्वारा जो है स्कूल चलाए जा रहे हैं। इसके साथ में कॉलेज भी चल रहे हैं इनके। टीचिंग स्टाफ की vacancy है पीजीटी, टीजीटी एंड पीआरटी में। सब्जेक्ट आप देख लें, आपका सब्जेक्ट अगर है तो बिल्कुल आपको अप्लाई करना चाहिए, काफ़ी जो है अच्छा रहेगा अगर आपका यहाँ सिलेक्शन हो जाता है। पीजीटी में English, political science, computer science and dance की vacancy है, तो पोस्ट ग्रेजुएशन आपका होना होगा इन सब्जेक्ट्स में। टीजीटी के लिए English, Sanskrit, Hindi, math, science, social science में स्पेशली geography की एंड फिजिकल एजुकेशन टीचर की vacancy है, तो बीएड और आपके पास जो है सीटेट अगर क्वालिफाई है तो काफ़ी अच्छा रहेगा। बाकी सीटेट जो है वो अनिवार्य नहीं है, यानी ग्रेजुएशन के साथ में आपका बीएड कंपलसरी है। नेक्स्ट पीआरटी के लिए जो vacancy है तो उसमें म्यूजिक में गिटार, सितार, कीबोर्ड एंड बैंड की vacancy है, तो ट्वेल्थ के साथ में आपके पास या ग्रेजुएशन के साथ में आपके पास जो है डीएड, बीटीसी, एसटीसी, डीएड, डीएलएड वाले बिल्कुल यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि पिछला जो नोटिफिकेशन आया था उसमें क्वालिफिकेशन बिल्कुल मेंशन की गई थी। अभी जो है इन्होंने क्वालिफिकेशन मेंशन नहीं की है, बस इतना ही लिखा है qualification as per CBSE norms. ठीक है, सीबीएसई नॉर्म्स के अकॉर्डिंग ही जो है यहाँ पर क्वालिफिकेशन रहेगी। नेक्स्ट जो है नॉन टीचिंग स्टाफ की भी vacancy है। लाइब्रेरियन के लिए बैचलर ऑफ लाइब्रेरी साइंस में, वार्डन के लिए किसी भी सब्जेक्ट से आपने ग्रेजुएशन स्नातक किया है, बस इतना ही चाहिए। काउंसलर के लिए, क्योंकि वार्डन जो है यहाँ पर रेजिडेंशियल स्कूल है, आवासीय विद्यालय, तो वार्डन की आवश्यकता तो रहती ही है। काउंसलर के लिए जो है मास्टर डिग्री होनी चाहिए psychology में या काउंसलिंग psychology. ठीक है, अभी जो है यहाँ पर देखो आपको ऑप्शन मिल रहा है और जो कि हर जगह नहीं मिलता है। काउंसलर के लिए केवल एमए psychology से है तो भी आप काउंसलर के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या फिर काउंसलिंग psychology से है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। स्कूल नर्स के लिए bachelor of science in nursing degree और हायर डिग्री।
तो ये जो है teaching and non teaching staff की vacancy जितनी आई थी वो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है। एलिजिबिलिटी यहाँ पर लिखा है qualification as per CBSE norms, candidate must have good academic background, digital proficiency and be comfortable in spoken English. तो ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको इंग्लिश नहीं आती है तो आप जो है यहाँ अप्लाई नहीं कर सकते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बाकी जो है नोटिफिकेशन में ये लिख दिया है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हिंदी मीडियम से पढ़े हुए कैंडिडेट जो है काफ़ी संख्या में यहाँ पर टीचर हैं। नेक्स्ट जो है minimum three year of experience preferably, preferably in a residential school. ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने कहीं आवासीय विद्यालयों में पहले काम किया है, तीन साल का अनुभव है, तो उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाएगी। तो ये अनिवार्य नहीं है, ठीक है, ज़रूरी नहीं है। अगर आपने कहीं काम नहीं किया है तो भी आप अप्लाई करें। School offer free lodging and boarding, आपको रहने की बिल्कुल यहाँ पर सुविधा सैलरी के साथ में फ्री आप लोगों को मिलेगी। Education at subsidies fee for two children, दो बच्चों के लिए यहाँ पर एजुकेशन फीस बिल्कुल भी जो है आपकी दो बच्चे जिनके होंगे तो बिल्कुल यहाँ पर आराम से जो है एजुकेशन इनको यहाँ पर फ्री में दी जाएगी। Pay as per seventh pay commission, PF and gratuity. अब और क्या चाहिए बताइए, यहाँ पर सैलरी के साथ में आप लोगों को रहने की सुविधा, खाने की सुविधा, इसके साथ में जो है यहाँ पर सैलरी जो है सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग दी जा रही है, पीएफ भी दिया जा रहा है एंड ग्रेजुएटी, यानी गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जितनी भी जो है सुविधाएं एक टीचर को रहती हैं वो आपको यहाँ पर दी जा रही है, काफ़ी अच्छी सैलरी के साथ में। नेक्स्ट जो है एप्लीकेशन कैसे करना होगा, तो अगर आपका सब्जेक्ट है तो बिल्कुल आप अप्लाई करें, यहाँ पर रिटन एग्जाम नहीं है। Send resume at info at the rate Acharya Kulam dot org. आप लोगों को केवल अपना बायोडाटा जो कि आपने हाल फिलहाल में रेडी किया है वो आप यहाँ पर भेज दें। ईमेल एड्रेस दिया है, last date जो है तीन फरवरी 2024 है। अगर कोई भी क्वेरी है, कोई भी माइंड में क्वेश्चन है तो ये तीन नंबर दिए हैं, आप जो है इन पर कॉल भी कर सकते हैं। job लोकेशन क्या रहेगी, Acharya Kulam post office, Patanjali Yogpeeth, near Patanjali university, Haridwar, Uttarakhand में ये आपकी job रहने वाली है। पिन कोड नंबर भी ये दिया गया है, ठीक है। तो दोबारा से जो है यहाँ पर बहुत ही बड़े अक्षरों में जो है हाईलाइट कर दिया गया है, जहाँ पर आप अपना रिज्यूम या बायोडाटा जो है सेंड करेंगे info at the rate at the rate Acharya Kulam dot org, ठीक है। तो ये complete जानकारी आप लोगों को दी गई है मेन वेबसाइट से ही। ये नोटिफिकेशन जो मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर कर रही हूँ ये भी जो है मेन वेबसाइट पर ही जो है मुझे मिला है। तो समय से पहले आवेदन कर दें जो भी कैंडिडेट आवेदन करना चाहते हैं। Acharya Kulam Patanjali residential coed educational institute है, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी भी राज्य की vacancy आती है शिक्षक bharti की सभी सूचनाएं आप लोगों को चैनल के माध्यम से दी जाएंगी। Thank you.